दोस्तों, अभी तो लोगों को बस यही लगता है कि कट ऑफ हाई गई है, इसके अलावा रेलवे में कुछ हुआ ही नहीं है और दूसरा बात है। दोस्तों, मैं आपको बता दूँ, रेलवे में इस बार ऐसी ऐसी गलतियाँ हुई हैं जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। अब ये पता नहीं कि रेलवे ने जानबूझकर की है या फिर अपने आप अनजाने में हो गई है। दोस्तों, ऐसी ऐसी गलतियाँ, और दोस्तों इसी सिलसिले में मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें, हो सकता है कि ये गलती आपके साथ भी हुई हो। जी दोस्तों, करते हैं शुरू। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है कुलदीप और स्वागत है आपका अपने चैनल Deeps Education पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि RRB NTPC ने अपना रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया है और जैसा ही रिजल्ट इसका डिक्लेयर हुआ, जो student हैं उनके मन में काफ़ी ज़्यादा गुस्सा है रेलवे को लेकर। और दोस्तों, उनका गुस्सा होना भी जायज़ है, क्योंकि रेलवे ने अपना जो रिजल्ट है इस प्रकार निकाला है कि वो किसी के समझ ही नहीं आ रहा। मतलब इतनी सारी गलतियाँ हैं रिजल्ट में कि जिनकी जो भरपाई करना भी मुश्किल हो पा रहा है। एक तो पहली बात तो ये है कि रेलवे ने सी बी टी वन को इस प्रकार लिया है जैसे कि वो आपका सी बी टी टू हो। मतलब उसने इतने ज़्यादा बच्चों को सी बी टी वन में ही बाहर कर दिया है जितना उसे नहीं करना चाहिए था। हालाँकि मान सकते हैं कि उसे नोटिफिकेशन में बोला था कि हम इतने कैंडिडेट, इतने, इतने जो गुना हैं उतने बच्चों को सी बी टी टू में लेंगे, लेकिन दोस्तों इसका मतलब ये नहीं कि आप सारी भीड़ को सी बी टी वन में ही ख़त्म कर दो। मतलब जो उनका आंकड़ा था वो सात लाख के आसपास पास करने का, वो भी उससे कम हो पा रहा है। और दोस्तों उसके अलावा और काफ़ी सारी गलतियाँ रेलवे के रिजल्ट में देखने को मिली हैं, जैसे कि किसी का मान लो कोई आंसर है वो सही है तो उसको रेलवे ने गलत माना हुआ है, किसी का आंसर गलत है उसको सही माना हुआ है, और कोई भी साफ दिख रहा है कि उसका आंसर सही है तब भी उसमें उस क्वेश्चन में लोगों को बोल दिया गया है कि ये क्वेश्चन ही गलत है। उसके अलावा कई कई गलतियाँ ऐसी निकल निकल के आ रही हैं कि जो आपके मार्क्स हैं वहाँ पर तो आपके जो मार्क्स हैं वो कट ऑफ से ज़्यादा दिखाएगा, लेकिन नीचे लिखा आएगा कि आपने सी बी टी टू के लिए क्वालिफाई नहीं किया। दोस्तों इतनी सारी गलतियाँ इस बार रेलवे के रिजल्ट में आई हैं जो आज तक कभी देखी नहीं गई हैं। ऐसे ही ये एक student हैं, उनका मैं नाम तो नहीं बताऊंगा, ये उनकी शिफ्ट में क्वेश्चन आया था कि दो पक्षी एक पक्षी के आगे हैं और दो पक्षी एक पक्षी के पीछे हैं और एक पक्षी दो पक्षियों के मध्य में है, तो पक्षियों की न्यूनतम संख्या बताइए। दोस्तों इसमें जो student है मेरे, उनने इसका जो आंसर है वो टू मतलब थ्री कि कुल तीन पक्षी होंगे वो टिक करके आए थे, लेकिन दोस्तों रेलवे ने इसका आंसर फाइव माना है। हाँ दोस्तों, दोस्तों रेलवे ने इसका आंसर फाइव माना है। अब मुझे समझ नहीं, मुझे समझ नहीं आ रहा कि इसका आंसर फाइव किस तरह मान लिया गया है, जबकि उसने न्यूनतम संख्या पूछी है। और दोस्तों ये जो क्वेश्चन था अब उनका हो गया गलत। गलत होने से क्या हुआ कि एक नंबर जो उसे मिलना चाहिए था वो तो मिला ही नहीं। उसके अलावा जो नेगेटिव मार्किंग है वन बाई थर्ड की, तो उसमें point one three three, sorry point three three मतलब ओवरऑल उनको वन पॉइंट थ्री थ्री का मार्क्स का लॉस हो गया। अब इससे क्या इफेक्ट पड़ा उनके रिजल्ट पर, वो देखते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो student हैं उनका जो फॉर्म था वो था आरआरबी अजमेर से। जैसा कि आप देख सकते हैं उनका फॉर्म आरआरबी अजमेर से था और ये उनका रोल नंबर है। उसके अलावा इन्होंने जो क्वेश्चन थे इनके बताया गया है कि total number of questions ignore one. उसके अलावा इसमें दोस्तों जो उनके मार्क्स थे नॉर्मलाइज मार्क्स वो है 92.78। हालांकि इन्होंने सेकंड स्टेज सीबीटी टू के लिए क्वालिफाई कर लिया है, पर इनके जो मार्क्स हैं वो देखिए 92.78 है। आपको लग रहा होगा काफ़ी अच्छे ज़्यादा मार्क्स हैं, बढ़िया मार्क्स हैं, इनको तो खुश होना चाहिए। लेकिन दोस्तों खुश ना होने की वजह है, वो वजह क्या है आइए जानते हैं। ये जो मैं दिखा रहा हूँ आपको ये है आपकी आरआरबी जो अजमेर है उसकी कट ऑफ। ये देखिए उनके जो मार्क्स हैं, कितने मार्क्स आए थे उनके, उनके मार्क्स आए थे 92.78। अब देखिए अगर इनको 1.33 मार्क्स जो आरआरबी है, रेलवे है, सही मान लेता, जो कि इनका आंसर एक्चुअल में सही है भी, लेकिन रेलवे ने गलत माना है, तो ये वाली कट ऑफ है। उसके अलावा ये देखिए इन्होंने ये कौन कौन सी ये जो कट ऑफ है वो क्वालिफाई नहीं कर रहे हैं। इसके बाद में हम देखते हैं जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है लेवल सिक्स। लेवल सिक्स में दो तरह की पोस्ट हैं, दो तरह की कैटेगरी हैं। एक तो है स्टेशन मास्टर जिसकी कट ऑफ गई गई है यूआर के लिए 83.11, हालांकि इसको उन्होंने क्वालिफाई कर लिया है, लेकिन आप सभी जानते हैं रेलवे में सबसे बेहतरीन पोस्ट मानी जाती है कॉमर्शियल अप्रेंटिस, उसकी कट ऑफ गई है 93.06। अब दोस्तों वो इस कट ऑफ को क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं, मतलब वो कॉमर्शियल कॉमर्शियल अप्रेंटिस में इन्होंने सी बी टी टू के लिए क्वालिफाई नहीं किया है। अब दोस्तों आप मुझे ये बताइए, जो क्वेश्चन इनका सही होना चाहिए था, जो इनका उसमें एक्चुअल में आंसर सही भी है लेकिन रेलवे ने गलत मान लिया, अगर उनके इन्हें मार्क्स मिल जाते तो ये कॉमर्शियल अप्रेंटिस की भी कट ऑफ को भी पार कर लेते। दोस्तों मैंने ये वीडियो क्यों बनाई, ये तो हुई सिर्फ एक बच्चे की बात। दोस्तों ऐसे आपको पता है करोड़ों में करोड़ बच्चों ने फॉर्म फिल किया था रेलवे का, ntpc का। दोस्तों ऐसे ही रिजल्ट में खामियां कई बच्चों की आई है, कई student हैं, कई सारे कैंडिडेट हैं जिनके रिजल्ट में ये कई सारी खामियां, कई सारी मिस्टेक्स देखी गई हैं। लोगों को लग रहा है कि हमारा तो एग्ज़ाम क्वालिफाई हो चुका है सी बी टी टू के लिए। दोस्तों आपको ध्यान देना पड़ेगा कि सब लोगों ने सी बी टी टू के लिए सारी पोस्ट के लिए क्वालिफाई नहीं किया है अभी तक, और कुछ लोग हैं जिनका सी बी टी टू में किसी भी पोस्ट के लिए क्वालिफाई नहीं हो पाया।
दोस्तों, ये मौका है, आप सब लोग एक साथ एकजुट होकर कुछ कीजिए, क्योंकि ये हाल अभी हुआ है, ये हाल फिर सी बी टी टू में फिर से होगा, ये हाल ये हाल आगे भी होता रहेगा। इसलिए ये आपकी मॉरल ड्यूटी बनती है, आप सभी लोग एक साथ आइए, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि नौकरी कितना मुश्किल हो गया है आजकल। और ऐसी ऐसी गलतियां करेगा कोई भी रेलवे या कोई भी बोर्ड, तो सोचिए उसका असर किस पर पड़ेगा। असर ओनली पड़ेगा student के ऊपर। जो इतनी पहली बात तो ये है, आप मुझे बताइए, ये फॉर्म 2019 का है, आज पूरे तीन साल हो गए हैं, लेकिन तब भी इनसे रिजल्ट में अच्छे से इसको डिक्लेयर नहीं किया गया। पाँच महीने इन्होंने रिजल्ट को निकालने में लगा दिए, उसके बाद भी इन्होंने ऐसा रिजल्ट निकाला है जो किसी के समझ ही नहीं आ रहा कि क्या तो निकाला है क्या नहीं निकाला। और दोस्तों, ऐसी ही कुछ गलतियां मान लो आपके में भी हो तो आप नीचे मुझे कमेंट कर सकते हैं। बाकी आपके जो भी रिजल्ट को लेकर कोई भी क्वेरी हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, नीचे मुझे कमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा जो हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ भी Facebook, INSTAGRAM और TELEGRAM की लिंक दी गई है। और दोस्तों, ये लड़ाई आप सभी लोगों की है, ये आपके हक की लड़ाई है, इसलिए जो भी करना है आप ही को करना है। क्योंकि जैसा कि आप सभी को पता है, ज़्यादातर टीचर्स ने अपने कोर्स बेचने के लिए कट ऑफ को कितना गिरा दिया था। सिर्फ बच्चों को लूट लो, उनका पर्पज़ यही होता है। इसलिए जो बाकी टीचर्स हैं और जो भी चाहते हैं आपका भला हो, आपके लिए अच्छा हो, उसी सिलसिले में सभी लोगों ने एक फैसला लिया है, एक एक फैसला लिया है। क्या वो लिया है कि आज सुबह ग्यारह बजे, मतलब अठारह जनवरी को मॉर्निंग ग्यारह बजे सभी लोग ट्विटर पर जाकर ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करेंगे। और ट्वीट क्या करना है वो आपकी स्क्रीन पर आ भी रहा होगा, hashtag R R B N T P C underscore one student underscore one result. देख लेना इसमें कौन सा कैपिटल है कौन सा स्मॉल में है, उसी के जैसे आपको ट्वीट करना है। और दोस्तों, मैं फिर कह रहा हूँ, ये आप लोगों की हक की लड़ाई है। ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए, जिससे उन्हें भी पता पता रहे कि उनके साथ क्या गलत हुआ है। अभी तो बहुत लोगों को पता ही नहीं है इन सब चीज़ों के बारे में। इसलिए दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और जितनी भी रेलवे से जुड़ी हुई खबरें हैं, न्यूज़ है, क्वेरी है, उन्हें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाकी अपना ध्यान रखें, अपना ख्याल रखें, कोरोना से बच के रहें। जय हिंद, जय भारत। Thank you.